हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Ranju ki Rasoi में। आज बनाएंगे कच्चे आम की खट्टी मीठी launji, जो काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में। इसे पूड़ी पराठों के साथ खाया जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उस aam ki launji बनाने के लिए हम कच्चा आम लेंगे, छः से सात आम लेंगे। आपको जितना बनाना है उस हिसाब से आप आम को ले सकते हैं। उसका सारा छिलका निकाल लेंगे। अगर आम में गुठलियाँ हैं तो आप ऊपर से आम को कट कर, ऊपर ऊपर से आम को कट कर सकते हैं और इसकी गुठलियाँ फेंक सकते हैं। अगर उसमें गुठलियाँ नहीं हैं तो आप आम को आराम से कट कर सकते हैं। और इस तरीके से सारे आमों का छिलका निकाल लेंगे। तो देखिए हमने इस तरीके से छील लिया है आम और सारे आम को इस तरीके से पतले पतले टुकड़ों में कट कर लेंगे। देखिए हमारे आम में गुठली नहीं थी तो काफ़ी आसानी से हमारा आम कट गया है। और उसके लिए हम कढ़ाई में तीन से दो से तीन चम्मच तेल लेंगे और उसमें लहसुन डालेंगे। दो टुकड़ों में कटा हुआ लहसुन डालेंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो उसे स्किप कर सकते हैं। और लहसुन को थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। बस हल्का सा कलर चेंज करेंगे, ज़्यादा भूनना नहीं है। हल्का सा कलर चेंज हो जाने के बाद उस पर हम दो चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा डाल के जीरे को हल्का सा भून लेंगे। तो देखिए जीरे को हल्का सा भून लेंगे और हल्का भून जाने के बाद इसमें सूखी हुई दो से तीन मिर्ची डालेंगे। दो टुकड़ों में तोड़ा हुआ मिर्ची को डाल देंगे और थोड़ी देर उसको भी भून लेंगे। उसके बाद हल्दी पाउडर डालेंगे आधा चम्मच और आधा चम्मच हल्दी पाउडर को अच्छे से तेल में मिक्स कर लेंगे। और तेल में हल्दी डाल देने से हमारे सिरके में काफ़ी बढ़िया कलर आता है और टेस्ट भी अच्छा आता है। अब इसमें डाल देंगे ये कटा हुआ आम और आम को अच्छे से उसमें मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट आम को भूनेंगे। तो बीच-बीच में हम थोड़ी थोड़ी देर के बाद आम को चलाते रहेंगे, भूनते रहेंगे ताकि आम हमारा हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए इस तरीके से थोड़े थोड़े देर के बाद बीच-बीच में हम चला चला के आम को भून लेंगे और आम हमारा भून चुका है। अब उसमें डाल देंगे एक गिलास पानी। एक गिलास पानी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करके इसे ढककर छोड़ देंगे दस मिनट के लिए, जिससे इसमें बढ़िया से उबाल आ जाए। तो देखिए इसे ढककर छोड़ देंगे दस मिनट। दस मिनट के बाद हम वापस से चेक कर लेंगे और देखिए हमारे पानी में काफ़ी बढ़िया उबाल आ गया है और हम हमारा आम आधा तो पक चुका है। अब इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें कुछ मसाले डाल लेंगे। हम ज़्यादा मसालों का यूज नहीं करेंगे, बस हल्का सा ही इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो इसमें डालेंगे हम नमक। नमक को स्वाद अनुसार नहीं डालना है, बस थोड़ा ही नमक डालना है। और इसमें डाल देंगे भुने हुए धनिए का पाउडर।
और डालेंगे आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, सिर्फ कलर के लिए डालेंगे, इससे हमारा सिरका तीखा नहीं होगा, बस हल्का सा कलर चेंज होगा। और मिर्ची डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसमें डाल डाल देंगे गुड़। आपके पास जो गुड़ है वो डाल सकते हैं, डार्क वाला है वो भी डाल सकते हैं और हल्का वाला है वो भी डाल सकते हैं। अगर गुड़ नहीं है तो आप चीनी भी डाल सकते हैं। और इसको अच्छे से मिक्स करके इसे ढककर फिर दस मिनट के लिए हम छोड़ देंगे ताकि हमारा गुड़ अच्छे से गल जाए। और दस मिनट के बाद देख लेंगे। तो देखिए हमारा गुड़ गल चुका है, हमारा सिरका बनकर रेडी हो गया है। बीच में एक दो बार आप थाली हटा करके चेक कर लें कि गुड़ गला है कि नहीं। हमारा सिरका बनकर रेडी हो गया है। अब इसे सर्व कर लेंगे और इसे पूरी पराठे के साथ आप सर्व करें। काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में और बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। आप इसको एक हफ्ते दस दिन तक आराम से रख के खा सकते हैं, ख़राब नहीं होता है। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ।